Students good morning. आज मैं आपसे जो इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप सभी के लिए काफ़ी ज़रूरी भी है। आपको बता दें कि MBBS में एडमिशन लेना आज की डेट में प्राइवेट कॉलेज में किसी भी युद्ध से कम नहीं है। जी हाँ, हर एक स्टेट में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं वहाँ पर वो बच्चों से मनमानी फ़ीस वसूल कर रहे हैं। गवर्नमेंट के कई फैसले आए लेकिन वो किसी को मान नहीं रहे हैं। तो इसी से सिलसिले में एक बहुत ही क्रांतिकारी फैसला लिया है, वो यूपी गवर्नमेंट ने लिया है। जी हाँ, योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है और उन्होंने यहाँ पर प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों की अब खैर नहीं है, इससे जुड़ी कुछ इन्फॉर्मेशन दी है। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने एक आर्टिकल में कहा गया है, MBBS में प्रवेश लेने वाले अभ्यर्थियों से अधिक फीस लेने वाले निजी मेडिकल कॉलेजों को चेताने के बावजूद न मानने पर चिकित्सा शिक्षा विभाग ने अब संबंधित सत्रह जिलों के जिलाधिकारियों को उन पर कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। मनमानी करने वाले ये निजी मेडिकल कॉलेज सत्रह जिलों में हैं, जिनमें से बता दें कि शिक्षा निदेशक डॉक्टर के के गुप्ता ने शुक्रवार को लखनऊ, बाराबंकी, झांसी, बरेली, ग्रेटर नोएडा, मेरठ, हापुड़, मुजफ्फरनगर, मुरादाबाद, कानपुर, आगरा, वाराणसी, मथुरा, उन्नाव, अमरोहा व शाहजहांपुर एवं सहारनपुर के डीएम को पत्र भेजा है। पत्र में बताया गया है कि MBBS सीटों को लेकर छात्रों की प्रथम व द्वितीय काउंसलिंग खत्म होने के बाद संबंधित जिलों के मेडिकल कॉलेजों में या जब छात्र एडमिशन लेने के लिए जा रहे हैं तो वहां मनमानी शुल्कों की मांग की जा रही है। इस तरह की उनके पास लगातार शिकायतें आ रही हैं। कॉलेज प्रशासन बैंक गारंटी, शिक्षण, छात्रावास, सिक्योरिटी, अन्य मदों में मनमाना शुल्क मांग रहे हैं। चिकित्सा शिक्षा महानिदेशक ने संबंधित डीएम को पत्र में लिखा है कि जल्दी से उन पर कड़ी कार्रवाई की जाए और मनमानी फीस मांग रहे हैं जो कॉलेज हैं उन पर कोई बड़ी कार्रवाई की जाए। दोस्तों, बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है सभी छात्रों के लिए। मैं चाहता हूं कि ऐसा फैसला हर एक स्टेट दे जो कि भारत से बिलोंग करते हैं, क्योंकि MBBS करना हर बच्चे का सपना होता है और प्राइवेट कॉलेज अगर उन सपनों को से तोड़ेंगे या मनमानी फीस वसूल करेंगे तो शायद बच्चों का MBBS करना इतना आसान नहीं रहेगा। तो दोस्तों, बड़ी न्यूज़ निकल के आ रही है। यहाँ पर योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। उत्तर प्रदेश के सत्रह अट्ठारह ऐसे ज़िले जहाँ पर मेडिकल कॉलेज हैं और वो मनमानी मनमानी फीस वसूल कर रहे थे, तो उन पे अब कड़ी कार्रवाई करने के लिए डीएम को पत्र लिखा जा चुका है। तो दोस्तों, आप सभी का क्या विचार, आप बताइएगा, क्या आप चाहते हैं कि ऐसा फैसला हर एक स्टेट ले और वहाँ के प्राइवेट मेडिकल कॉलेज जो है मनमानी फीस वसूल ना कर पाएँ, जो एक लिखित फीस है गवर्नमेंट को उन्होंने दिया है उतनी ही फीस ले पाएँ? तो प्लीज़ कमेंट में अपने विचार दें और बताएं आप किस स्टेट से हैं और क्या आपके स्टेट में ऐसा फैसला लागू है या लागू होना चाहिए। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। आपसे दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।